सब्सक्राइब कीजिए mechanic gyaan channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मैकेनिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, क्या आपको Hindustan 2021 लोडर का पंप नोजल फिटिंग करना आता है? अगर नहीं आता दोस्तों तो इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं पंप फिटिंग करने का सबसे आसान तरीका। दोस्तों, दरअसल Hindustan 2021 लोडर में जो इंजन लगा है वो है किर्लोस्कर का और इसका मॉडल है six R one zero eight zero. दोस्तों, आज की इस वीडियो में इसी इंजन का हम पंप नोजल फिटिंग करके दिखाएंगे और इसमें दोस्तों सबसे आसान तरीके से हम बताएंगे आपको पंप नोजल कैसा फिटिंग करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि खरकाटे और मेरा यूट्यूब चैनल mechanic gyaan में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हमारे सामने है पंप। और दोस्तों, सबसे पहले हम पंप का टाइमिंग के बारे में बता देते हैं, उसके बाद में हम बताएंगे आगे। तो दो, दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, सामने में जो पंप का क्रैंकशाफ्ट है उसके ऊपर एक चाबी लगा हुआ है। दोस्तों, ये चाबी जो पंप का रोटर है उसमें जाके फिटिंग होना चाहिए, ठीक है, बराबर कॉलर फिटिंग होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं, अभी जो पंप है हमने जब सर्विस के लिए पहुंचाया था तो पंप को टाइमिंग मिलाकर लॉक करके दिया हुआ है। तो दोस्तों, ये पंप फिटिंग होने के बाद में हमें इसका पंप को अनलॉक करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं, ये ऊपर में होल दिख रहा है, उस होल से आप टाइमिंग चेक कर सकते हैं प्रॉपर है या नहीं डीजल डालकर, ठीक है। तो चलिए हम एक काम करते हैं, बैक साइड से इस कैप को निकालते हैं और सारे नोजल पाइप के बारे में बात कर लेते हैं, कौन सा कौन सा क्या है, और इसके बारे में हम लास्ट में जरूर बताएंगे, ठीक है। तो देख सकते हैं दोस्तों, इसमें लिखा हुआ है ए, उसके बाद में बी और सी और उसके नीचे डी और उसके बाद में ई और एफ, ठीक है। ये पंप का नोजल पाइप वाला एडाप्टर है दोस्तों, ये इसी जगह से हमें नोजल पाइप को फिटिंग करना होता है। दोस्तों, हम इसके बारे में लास्ट में बताएंगे। चलिए हम पंप को फिटिंग करना स्टार्ट करते हैं। पंप को फिटिंग करने से पहले दोस्तों हमें अब इंजन की टाइमिंग मिलाना पड़ेगा। तो चलिए सबसे पहले हम इंजन को घुमाना स्टार्ट करते हैं और इंजन घुमा घुमा कर हम टाइमिंग पे ले आते हैं। दोस्तों, इसके पुल्ली के ऊपर मार्क है, चलिए हम उसको बाद में दिखाएंगे आपको। सबसे पहले हमने एक नंबर और छः नंबर पिस्टन को टीडीएस में ले आया है और उसके बाद में हम फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर रॉकर देख सकते हैं एकदम फ्री है और 11 नंबर रॉकर हल्का सा एकदम मतलब दूसरा फ्री है और उसके बाद में 12 नंबर रॉकर जाम है। अब चलिए दोस्तों, हम डंपर पुली के ऊपर एक मार्क आता है जो टाइमिंग मिलाने के काम आता है। उस मार्क का जो निशान है वो प्रॉपर सही से आया है या नहीं आया है। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये देख सकते हैं जिस जगह पे फैन बेल्ट लगता है उस जगह पे एक कट का निशान दिख रहा है, देख सकते हैं रेड गोले के अंदर, और एक है ऊपर पट्टी, वो आमने सामने होना चाहिए, ठीक है। मतलब इंजन का टाइमिंग एकदम परफेक्ट है, ठीक है। हमने एक तो पुल्ली से देख लिया और दूसरा रॉकर से देख लिया, ठीक है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, पंप को फिटिंग करना है। दोस्तों देख सकते हैं हमारे सामने है रोटर और ये है पंप का टाइमिंग गियर, ठीक है। ये अभी हमने अलग-अलग कर दिया है क्योंकि इस वीडियो में आपको पूरे डिटेल में बताएंगे पंप फिटिंग करने का सबसे आसान तरीका, ठीक है। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये रहा रोटर और ये रहा ये टाइमिंग गियर पंप का। अब चलिए बताते हैं हम ये रोटर और गियर किस प्रकार से फिट होता है, ठीक है। तो देख सकते हैं दोस्तों, हमने जो पंप के गियर के ऊपर रोटर को इस प्रकार से फिटिंग कर दिया है और उसके बाद दोस्तों हमें सेंटर टू सेंटर मिला के इस तीनों बोल्ट को लगा देना होता है, ठीक है। बट दोस्तों इस प्रकार से आपको फिटिंग करना होता है और ये जो है पोर्शन बिल्कुल जो सेंटर में रखना होता है गियर का। बट दोस्तों अभी हमें उसे ओपन करना है क्योंकि आपको दिखाना है पंप आसान तरीके से कैसे फिट करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं, सबसे पहले तो दोस्तों हमें पंप को तीनों स्टेट का होल मिलाकर पंप को फिटिंग कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमें जो पंप के तीनों जो स्टड हैं उसके नट को लगा लेना है और नट को लगाने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, इस पंप को टाइट कर लेना है। लेकिन दोस्तों आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, पंप को एकदम सेंटर में रखना है बिल्कुल, ठीक है, मतलब इधर उधर नहीं होना चाहिए। तो सेंटर में देखने के लिए क्या करना होगा दोस्तों, देख सकते हैं आप स्टेट के ऊपर, स्टेट के ऊपर दोनों साइड में जो है गैप बराबर है और उसके बाद दोस्तों हमें नीचे साइड का जो स्टड है उसे टाइट कर लेना है और जैसे ही नीचे साइड का हो जाता है उसके बाद में आप दोनों को कर सकते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं दोस्तों रोटर ये पोर्शन जो है ये बाहर की साइड में आएगा और ये आएगा पंप की साइड में, ठीक है। तो चलिए हम इसे फिटिंग कर देते हैं। दोस्तों रोटर को फिटिंग करने के लिए जो चाबी का कॉलर दिया हुआ है उस कॉलर से पंप के शाफ्ट में जो की लगा है उसे मैच करना है और उसके बाद में हल्का बैक साइड से हल्का हल्का हाथों से चोट मारना है और रोटर को अच्छे से बिठा लेना है। उसके बाद दोस्तों हमें अब हमें नट को लगाना है। दोस्तों नट को लगाने के बाद दोस्तों नट को इतना ही टाइट करना है ताकि पंप का जो लॉक है वो लॉक ना टूटे। दोस्तों दरअसल होता क्या है, अभी हम पंप के जो क्रैंक का जो नट है इसे हम टाइट कर देंगे तो रोटर घूम जाएगा, ठीक है, और घूमने से पंप जो लॉक किया हुआ है वो लॉक टूट जाएगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, हल्का हल्का प्रेस कर देना है इसे अभी और उसके बाद दोस्तों हम तरीके से टाइट करेंगे। जब गियर फिटिंग करेंगे तो गियर लगने के बाद में दोस्तों वो लॉक हो जाएगा, उसके बाद में आप अच्छे से इसे टाइट कर सकते हैं। हम फिलहाल अभी इसे हल्का हल्का प्रेस कर देते हैं और इसे अच्छे से बाद में टाइट करेंगे, ठीक है।
तो दोस्तों हमने रोटर का जो नट है उसे हल्का हल्का प्रेस कर दिया है और दोस्तों हम एक बार चेक कर लेते हैं ताकि हम रोटर को जैसे टाइट कर रहे थे तो उस समय जो पंप का क्रैंकशाफ्ट है घुमा तो नहीं। तो उसके लिए क्या करना होगा दोस्तों, pump timing पे है या नहीं। दोस्तों देख सकते हैं जो पंप का मेन पाइप जिस जगह पे लगता है उस जगह पे हमें थोड़ा सा डीजल डाल देना है। और डीजल डालने के बाद में दोस्तों आपको देखना है जो एक नंबर का जो नोजल पाइप जिस जगह पे लगता है उस जगह से हल्का हल्का डीजल आ रहा होगा। मतलब दोस्तों पंप का टाइमिंग एकदम सही है, मतलब रॉन्ग नहीं हुआ है। तो दोस्तों देख सकते हैं अब हमें लगाना है पंप का टाइमिंग गियर, ठीक है। तो दोस्तों आपको देखना है जो पंप पंप का जो टाइमिंग गियर में तीन होल दिया हुआ है उस होल से जो रोटर का जो थ्रेड वाला भाग है उससे मैच करना है। उसका जो होल का जो पोजीशन है उसको सेंटर में रखना है और सेंटर में रखने के बाद दोस्तों आपको तीनों बोल्ट को अच्छे से फिटिंग कर लेना है। और फिटिंग करने के बाद दोस्तों उस गियर को सेंटर पोजीशन पे रखना है और सेंटर पोजीशन पे रखने के बाद में आप वो तीनों तेरह नंबर के बोल्ट को अच्छे से टाइट कर लेना है। और उसके बाद दोस्तों आपको जो क्रैंकशाफ्ट का मेन नट है उसे आप फुल टाइट कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों ये सारा कुछ टाइट करने के बाद में आपको क्या करना है, सामने का जो पंप का गियर है उसके सामने एक प्लेट लगती है, उस प्लेट को लगा देना है। चलिए एक काम करते हैं, उस बोल्ट को किस प्रकार से टाइट किया है हम दिखा देते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों हमने पूरा सेंटर पोजीशन पे रखा है और तीनों बो नट और बोल्टों को अच्छे से टाइट कर लिया है और जो क्रैंकशाफ्ट का मेन नट है उसे भी अच्छे से टाइट कर लिया है। इसके बाद दोस्तों आप प्लेट लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये सारा कुछ होने के बाद में आपको ये पंप को अनलॉक करना होगा, जो कि आप रेड बॉक्स में देख पा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमें नोजल पाइप फिटिंग करना है। दोस्तों तो नोजल पाइप फिटिंग कैसा करना है चलिए हम आगे बताने वाले हैं आपको, ठीक है। फिलहाल दोस्तों हम आपको इसे वीडियो में नहीं दिखाएंगे, हम एक पेन और कागज़ पे आपको बताते हैं, सारा कुछ आपको डिटेल में अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं पंप में हमने पीछे साइड में दिखाया था A B C D E F और नोजल का है एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। अब दोस्तों हमें पंप से नोजल में नोजल पाइप को फिटिंग करना है। तो दोस्तों पाइप किस प्रकार से फिटिंग करना है चलिए हम बताते हैं। पंप का ए एक नंबर नोजल में लगेगा, पंप का बी पाँच नंबर नोजल में लगेगा, पंप का सी तीन नंबर नोजल में लगेगा, पंप का डी छः नंबर नोजल में लगेगा, पंप का ई दो नंबर नोजल में लगेगा और पंप का एफ फोर नंबर नोजल में लगेगा। तो दोस्तों आप इसी प्रकार से Kirloskar six R one zero eight zero engine का नोजल पाइप फिटिंग कर सकते हैं।
दोस्तों मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो में आपको काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा। दोस्तों अगर समझ में आ गया हो तो वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए। हम फिर किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय दोस्तों।